नमस्कार दोस्तों, All Exam Guide Guru के YouTube चनल पर मेरा नाम है सुजीत पांडे, आप सभी का स्वागत करता हूँ, दोस्तों यहाँ पर आपके लिए Lucent A.D. आपने पढ़ी है, तो Lucent के ही कॉश्चन है, सुपरफास्ट सौ कॉश्चन है, तो प्लीज इस वीडियो को पूरा देखिए और कोशिश करिए 50 कॉश्चन आपके सही जाए, MCQ फॉर्मिट में है, मेरे साब से तो easy है, 15 भी स्टफ होंगे, बाकी easy है, तो कम से कम 50 option number C, अनंग पाल तो माड़ा, यहाँ पर इस प्रशन के लिए right answer हो जाएगा, अगला कोश्चन, अंतिमो मुगल बादशाह कौन था, तो आकरी मुगल बादशाह था आपका बहादूर शाह, जफर second, बतलब जफर second option number यहाँ पर B सही आंसर हो जाएगा इस प्रशन के लिए शाहे बेखवर से किस बादशाह को जाना जाता है, तो शाहे बेखवर नाम से जाना जाता है, यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका इस प्रशन के लिए, बहादूर शाह प्रथम को option number यहाँ पर D बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रशन के लिए, आगरा शहर की स् सिकंदर लोधी ने, option number C, सिकंदर लोधी right answer हो जाएगा, टीपू सुल्तान कहा का शाशक्था, तो टीपू सुल्तान यहाँ पर सही answer हो जाएगा, आपका ये शाशक्था मैशूर का, option number B, मैसूर यहाँ पर इस प्रशने के लिए right answer हो जाएगा, मराठा राजी का दूसर संस्थापक किसे माना जाता है तो मराठा राजी के दूसर संस्थापक के रूप में जाने जाते हैं बाला जी विश्वनात ऑप्शन नंबर भी यहां पर सही आंसर हो जाएगा शिवा जी के आध्यात्मिक गुरु कौन थे तो शिवाजी के आध्यात में गुरू यहाँपर सयांसर हो जाएगा गुरू रामदास जी, option number A इस प्रशने के लिए सयांसर है गुरू रामदास जी ताट्या टोपे का मूल नाम क्या था? तो ताट्या टोपे का मूल नाम था आपका रामदास जी, option number A रामदास जी, राइट आंसर है शिवाजी का मंत्री मंदल क्या कहलाता है? तो शिवाजी के मंत्री मंदल कहा जाता है, अश्ट प्रधान, option number B अश्ट प्रधान यहाँपर राइट आंसर हो जाएगा मुगल वंश का घ्रनत कायर किसे कहा जाता है? तो मुगल वंश का घ्रनत कायर, फरुक्सियर को कहा जाता है, option number B फरुक्सियर से आंसर हो जाएगा इस प्रशन के लिए नवरत्न किश शाशक के दरवार में रहते थे तो नवरत्न जो है वो अकबर के दरवार में थे option number A, अकबर राइट आंसर हो जाएगा इस प्रशन के लिए आदिगरंत के संचालन करता कौन थे तो आदिगरंत के संचालन करता गुरू अरजुन देव जी थे option number B, अरजुन देव जी राइट आंसर है श्वाण मंदिर को किसने बनवाय था तो श्वाण मंदिर को बनाने का श्या जाता है गुरू अरजुन देव जी को option number D, यहाँ पर से आंसर हो जाएगा गुरू अरजुन देव जी तो पटना साहिब में option number A, पटना शाहिब यहाँ पर से आंसर हो जाएगा इस प्रशन के लिए भारत का गवर्नर जनरल कौन था तो उस समय जो लॉड कैनन भारत के गवर्नर जनरल थे यहाँ पर option number आपका साहिए आंसर हो जाएगा D, लॉड कैनन अगला कॉशन देख लेते हैं यह आपकी स्क्रीन पर 1877 के विद्रों का बिहार में नेतर्तु किसके द्वारा किया था तो बिहार में नेतर्तु किया गया था option number D, कोवर सिंग के द्वारा यहाँ पर कोवर सिंग ने बिहार में नेतर्तु किया था ब्लैक ओहोल की घटना कब घटी थी तो ब्लैक ओहोल की घटना आपकी घटी थी 1756 इसवी में option number C यहाँ पर 1756 इसवी right answer हो जाएगा विश्यू का सबसे बड़ा धीप कौन सा है तो विश्यू का सबसे बड़ा धीप यहाँ पर जो options देगे हैं उसके answer आपका Greenland बिल्कुल सही answer हो जाएगा option number C greenland right answer है छेत्रवल की डश्टी से सबसे छोटा राज कौन सा है तो छेत्रवल की डश्टी से सबसे छोटा राज गोवा है option number D सही answer है भारत का सुट्जरलेंड किसे कहा जाता है तो भारत के सुट्जरलेंड के नाम से जाना जाता है जमू और कश्वीर option बड़ी यहाँ पर right answer हो जाएगा प्रायदीपी भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है तो प्रायदीपी भारत की सबसे लंबी नदी है गोदावरी ओप्शन बड़ी गोदावरी नदी राइट आंसर है इस प्रशन के लिए भारत की सबसे बड़ी ताजे जल की जील कौन सी है तो भारत की सबसे बड़ी ताज नदी या नाइल नदी भी बोलते हैं इसको option number B right answer हो जाएगा विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है तो विश्व का सबसे बड़ा महासागर है आपका प्रसांत महासागर option number A यहाँ पर right answer हो जाएगा इस प्रशन के लिए हजार हातियों की भूमी किसे कहा जाता है तो हजार हातियों की भूमी के नाम से लाउस फेमत से option number यहाँ पर C सही answer हो जाएगा लाउस विश्व का सबसे बड़ा नदी दीप कौन सा है तो विश्व का सबसे बड़ा नदी दीप माजूली दीप है कमेंट करके बताइए माजूली दीप किस नदी पर बना हुआ है और किस देश में स्थेते माजूली दीप पिरामिट का देश किसी कहा जाता है तो विश्व में पिरामिट का देश कहा जाता है मिश्व को option number यहाँ पर सही answer हो जाएगा सोया प्रदेश के नाम से किसे जाना जाता है तो सोया प्रदेश के नाम से सोया मतलब सोने वाला स्लीपिंग वाला नहीं सोया बीन वाला सोया मदबलेश को सोया प्रदेश कहा जाता है विश्व का सबसे बड़ा रगिस्तान कौन सा है भारत की सबसे लंबी तट्रेखा वाला राज कौन सा है तो भारत की सबसे लंबी तट्रेखा है गुजरात की option number C, गुजरात यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, बुलन दर्वाजा कहा परिस्तित है, तो बुलन दर्वाजा फटेपूर सीकरी में से थे option number D, फटेपूर सीकरी राइट आंसर हो जाएगा जन संख्या की रश्टी से सबसे छोटा राज कौन सा है तो जन संख्या सबसे कम है आपकी सिक्के में आपकी सिक्के में हापर राइट आंसर हो जाएगा भारत की सबसे उंची चोटी कौन सी है तो भारत की सबसे उची चोटी है आपकी K2 Godwin Austin option number D राइट आंसर है भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है तो भारत का सबसे लंबा बांध है आपका हीरा कुंड बांध option number यहांपर B सही आंसर हो जाएगा चीन का शोग किस नदी को कहा जाता है तो चीन का शोग कहा जाता है आपको हुआंगो नदी को option number यहांपर C सही आंसर हो जाएगा भारत का मैंचेस्टर किसे कहा जाता है तो भारत के मैंचेस्टर के नाम से अहमदाबाद फेमस है option number अहमदाबाद D सही आंसर है सबसे बड़ा प्रायधीपी कौन सा है तो सबसे बड़ा प्रायधीपी है आपका अरब प्रायधीप option बड़ी अरब प्रायधीप यहांपर राइट आंसर हो जाएगा एशिया का सबसे बड़ा रगिस्तान कौन सा है तो एशिया का सबसे बड़ा रगिस्तान तो विश्व की सबसे बड़ी जील, आपका option number A, यहाँ पर सही answer हो जाएगा, कैस्पियन सागर या कैस्पियन जील, विश्व की सबसे बड़ी जील है, अगला question देखिए, इसमें पूछा गया है, भारत का प्रवेशद्वार किसे माना जाता है, तो भारत का प्रवेशद्व अगला question देखिए, एगले question में आपसे पूछा गया है, विश्व का सबसे उचा परवसिखर कॉन सा है, तो विश्व का सबसे उचा परवसिखर M.AVREST है, M.AVREST को नेपाल में क्या कहा जाता है, कमेंट बॉक्स में Comment करके बताईए, M.AVREST को नेपाल में किस नाम सी जान तो सबसे छोटा नदी दिव है उमानन्दा ये आपका इस्तित है ब्रह्मोपुत्र नदी पर ठीक है सबसे बड़ा भी वही है और सबसे छोटा भी ब्रह्मोपुत्र नदी पर है उमानन्दा नाम है भारत की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है तो भारत की सबसे लंबी सहाय नदी यमुना है गंगा की सहायक है ऑप्शन अमड़ी सही आंसर है गंगा यमुना से कहां मिलती है कमेंट करके होताईए गंगा और यमुना का जो मिलन है वो कहां पर होता है किस जगा पर किस शहर के समीब कमेंट बोक्स में कमेंट करके बताईए भारत का पैरिस किस सहर को कह जाता है तो भारत के पैरिस के नाम से फिमँसे आपका जैपुर option priority जैपुर यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आसुओं का प्रविजद्वार किसे कहा जाता है तो आसुओं का प्रविजद्वार कहा जाता है बाब अल मंदब को option number A यहाँ पर right answer हो जाएगा भारत का सबसे बड़ा मस्जिद सबसे बड़ी मस्जिद जामा मस्जिद कहां पर है तो जामा मस्जिद जो है यह दिल्ली में से थे ओप्शन नमबर ए ओप्शन नमबर सी दिल्ली यहां पर सही आंसर हो जाएगा भारत की सब भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है तो भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान थार का रेगिस्तान है option number A थार मरुस्तल राइट आंसर हो जाएगा भारत का सबसे बड़ा गुंबच गोल गुंबच कहां पर हैस्ते थे तो भारत का सबसे बड़ा गुंबच गोल गुंबच यह आपका हैस्ते थे अप्शन नमबर D, नारवे यहां पर सही आंसर है, हजारों जीलों की भूमी किसे कहा जाता है, तो हजारों जीलों की भूमी, फिनलेंड को कहा जाता है, उप्शन नमबर D, फिनलेंड राइट आंसर हो जाएगा, उगदे सूर्य का देश किसे कहा जाता है, उगदे उगते है चेत्रफल की रश्टी से सबसे बड़ा राज कौन सा है तो चेत्रफल की रश्टी से सबसे बड़ा राज है आपका राजिस्थान option number A राजिस्थान सही answer हो जाएगा इस प्रशने के लिए भारत का सबसे उंचा बांध कौन सा है तो भारत का सबसे उचा बांध दिया आएगा तो तेहरी बांध सबसे उचा है option number C सही answer है विश्व का सबसे बड़ा दीप समभू कौन सा है तो विश्व का सबसे बड़ा दीप समभू आपका Indonesia दीप समभू option बढ़ी यहाँ पर सयांसर हो जाएगा भारत में सरवादिक वर्षा किस स्थान पर होती है तो सरवादिक वर्षा सब को पता है मासिन राम में ऑप्शन बढ़ी यहाँ पर सयांसर हो जाएगा इस प्रशने के लिए भारत में सबसे कम वर्षा किस स्थान पर होती है तो सबसे क उत्तरप्देश और छेत्रफल की रष्टी से है राजस्थान ठीक है आपको बता चुका हूँ अभी थोड़े पहले जन संक्या में उत्तरप्देश और छेत्रफल में राजस्थान भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है तो भारत की सबसे लंबी नदी है आपकी गंगा नद वासकोडी गामा भारत कब आया था comment box में comment करके बताईए इस प्रश्ण का अंसर गौतम बुद का जन्व कब हुआ था तो गौतम बुद जी का जन्व हुआ था 563 इसा पूर्व option बसी यहाँ पर सही answer हो जाएगा भारत का पहला missile कौन सा है तो भारत की जो पहली missile है उसका नाम था प्रतवी option बड़ी और आप comment करके मुझे बताईए कि भारत का missile man किसे कहा जाता है ये प्रश्ण का अंसर comment box में comment करके बताईए आकाश missile मार करती है तो जो आकाश missile है आपकी वो मार करती है जमीन से हव़ा पर option बसी सही answer हो जाएगा सता से हवा पे प्लासी का युद्ध का हुआ लगतिए बगसर का युद्ध का अंसर यहां पर सही answer हो जाएगा मुसलम लीड की इसा आपना कब की गई तो मुसलिम लिख की जो इस्थापना हुई थी वो हुई थी 1926 में option number B 1926 राइट आंसर हो जाएगा भारतिय अंत्रिक्ष्य अनसंदान संस्थान या संगठन इसरो का मुख्याला कहां पर है तो इसरो का जो मुख्याला है वो बैंगलोर में से थे option number B बैंगलोर यहां पर इसरो प्रशनी के लिए सही आंसर हो जाएगा कौन एक टेंक रोधी मिसाइल है तो टेंक रोधी मिसाइल यहां पर नाग एक टेंक रोधी मिसाइल है option number A, नाग यहां पर right answer है इस इसरो प्रशनी के लिए प्रतम विश्युद कब से कब तक चला था तो जो पहला वर्ड वार हुआ था वो 1914 से 1918 तक चला था option number C यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा अस्त्र मिसाइल कहां से कहां तक मार करती है तो अस्त्र मिसाइल जो है पुछाता है कि missile man किसे कहा जाता है ठीक है तो इनको ही missile man कहा जाता है हवाई-जहाच में black box का रंग कैसा होता है तो हवाई-जहाच में जो black box होता है उसका रंग होता है नARंगी option number A सही answer हो जाएगा wichtiger पर सही आंसर हो जाएगा इंसुलिन का स्रूत क्या है इंसुलिन का स्रूत जो है आपका अगनाशे गरंती से इंसुलिन का स्रा होता है option number A यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा अगनाशे गरंती से मलेदिया रोग किसके द्वारा फैलता है तो मलेदिया रोग फैलता है आपका प्रोटो जुवा के द्वारा option number C सही answer हो जाएगा फैजी किसके दरवार में रहते थे तो फैजी जो थे वो अकबर के दरवार में रहते थे option number B अकबर यहां पर सही answer है चार मीनार कहां इस्ते थे तो चार मीनार जो है आपका वो इस्तित आपका हैदराबाद में option number C हैदराबाद सही answer हो जाएगा आपको मुझे बताना है हैदराबाद का जुड़वा नगर किसे कहा जाता है अबिनाबिन्दरा का समद किस खेल से है तो अबिनाबिन्दरा का समद निशाने बाजी से है option number A यहाँ पर सही answer हो जाएगा लोहा का सुदतम रूप कौन सा है तो लोहे का सुदतम रूप है आपका पिटवा लोहा option number B right answer हो जाएगा पिटवा लोहा अगला कोशन देखिए रगवी पुटवाल के प्रत्यक पक्ष में यहाँ पर सही answer हो जाएगा आपका टोटल जो खेलाडियों की संख्या होती है वो होती है आपकी 15 option बसी 15 right answer हो जाएगा नाव दोड किस राज का लोग प्रिखेल है तो जो नाव दोड है वो केरल का लोग प्रिखेल है option number D और केरल right answer है अगला कोशन देखिए इसमें पूछा गया है म्रक्ष कटिकम नाटक के लिखक कौन है तो म्रक्ष कटिकम नाटक के लिखक शुद्रक है option number B right answer है महावीर किस राजगराने में पैदा हुए थे तो महावीर जी जो है वो आपकी छत्रीय राजगराने में पैदा हुए थे option number ये right answer हो जाएगा गुरुगोविन संग का जन्म कहां पर हुआ था गुरुगोविन संग जन्म हुआ था पत्ना साहिब में option number पतना साइब यहाँ पर सही answer हो जाएगा Thomas Cup का संबंध किस खेल से है तो Thomas Cup का संबंध है आपका badminton से option number B badminton सही answer है basketball किस खेल में प्रतिक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं तो basketball में पांच खिलाड़ी होते हैं प्रतिक पक्ष में अगला question देखिए एक यह बना क्या है तो एक यह बना जो है वो आपका सही answer हो जाएगा fool की सजावट करने की एक जापानी पढ़ती है और यह होगा आपके 200 question यह रहा आपके लिए surprise question इस तो प्रशन का answer comment box में comment करके बताइए रण छोर शब्द किस से संबंध है वैसे तो आपने रण छोर शब्द कृष्ण जी के लिए सुना होगा लेकिन यहाँ पर जो options दिए गए हैं उसमें से किस संबंध है मैं आपको दो option दे रहा हूँ उनमें से एक सही है दादा भाई नौरो जी या फिर मुराजी दे साई इनमें से बताईए रण छोर शब्द किस संबंध है मिलते हैं अगले वीडियो में तें तक लिए अपने ख्याल रुकिए आप सबी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आपका दिन शुब हो बहुत बहुत धन्यवाद